मस्कार दोस्तों यह हमारा part 5 है permutation, combination और probability का तो पहले के 4 पार्ट में permutation, combination हमने ठीक लिया है अब probability में कुछ उनका भी काम आता है इसलिए उनके बाद probability आपको कराई जा रही है तो जब आपको permutation formulation के formula का सही ज्यान हो जाता है तो probability आपके लिए और असान हो जाती है तो हम देखते हैं इस probability में आज कहां तक पड़ पाते हैं ठीक है तो प्रायक्ता जो होता है क्या होता है ठीक है जब भविस्य की घटनाओं की अनिश्चित्ता को अंक गणित के रूप में निरूपित किया जाता है तो उसे प्रायक्ता या संभाविता कहते हैं यानि कोई कोई जैसे खेल हो रहा है उस खेल में कि हम पहले ही कुछ परिणाम हमें पट सके वह भी ऑंग गणित यानि गणित में अंग और बता सके तुछ typing तो अब उसके बाद हमें क्या सीखना होता है sasamIl स्पेस यानि परतिदर्स समझ्ष्टी क्या होता है कि किसी भी परियोग को बार-बार किए तो एक पासा फेकने पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 याने 1 दाइच फेकने पर 1 2 3 4 5 वाँची या तो इसी को सेंपल स्पेश ज forum से दिनोट करते हैं ठीक है तो यानि कोई घटeurs जबार फिसलों होता क्या है घटना क्या होता है कि ज़ो सेंपल सैज हा उसके उसी में से अगर रम कुछ और सेट वनाएं तो उसको बोलते हैं घटना यान इवेंट जैसे हमने भी यह पासा पहकाता इस पासे में से मैं कहँए के समसंख्या आना समसंख्या आना तो समसंख्या आने की कोई बोलेंगे कि पासे पेकने पर समसंख्या आना तो घटना हो जाएगी समसंख्या आने की ठीक है तो समसंख्या हो जाएगा दो चार और छे तो यानि एक सैंपल स्पेस में से जब कुछ हम और परिणाम निकालते है तो वह बन जाते घटना ठीक है और जो घटना होती है उसे जहतरम ए से डिनोड करते तो इब इसे डिनोड करते से डिनोट करेंगे है डाना ठीक है संदमा आगे आपको अच्छा में यह भी कह सकता हूँ जो इवेंट होता है नए इवेंट बोना सबसेट या बरावर उसकता है सेंपल स्पेस के ठीक है ये जो सबसेट क्या होता है कि इसी का शैंपल श्पेस में से इपनी ऊसका प्रिनाम ठीक है ऊप समुठ तो इसके बाद हम प्राइक्ता का फार्मूला सिखेंगे, प्राइक्ता का फर्मूला होता है, पी यानि, प्रॉबैलिटी ओफ एवेंट, तो पी बराबर होता है, वो इवेंट जो पूछा गया था, और बटे में टोटल सेंपल स्पेस, अभी मैंने जो से बोला हैड आना, तो एक सिपकाव चालने के कितने सेंपल पेस बने दो, जहनी हैड याटेल, खुल दो परिणाम बने, और उसमें हैड आने का एक परिणाम बना, तो वो उपर लिख देंगे, तो यह आपका बन जाएगा, प्रवैलिती हैड आने की, एक बटा दो, ठीक है, अच्छा प्रवैल जो होती है वो जीरो से तो बड़ी होती है ठीक है और जीरो से तो बड़ी होती है और एक से छोटी होती है एक के बराबर भी हो सकती है और जीरो भी हो सकती है लेकिन लेकिन पर संभावना प्रवैल्टी में जीरो नहीं लेते हैं क्योंकि जीरो हो जाएगा तो उसे बोल दें है और समभावित गटना थीक है impossible event हुआ हो और impossible event की जो प्रयक्ता होती वो 0 होती है और वही किसी की प्रयक्ता एगर एक होती है उसे बोलते है संभावित या निस्चित गटना ठीक है डिफिनिट वेट अगला पढ़ेंगे हम कि एक घटना होना और ना होना दुनों को जोड एक हो थाじゃ हगला म्यू क्तलिव इमेंट परस पर अभजी गतनाई तो ऐसी घटनाई में महा एक सैप्पल स्पेस में से हम ऐसी दो घटनाई लेंगे जिन में कोई भी मतलब उवे निस्ट नहीं होगा एक भी चीज में कोमन नहीं होगी ठीक है तो उसके लिए यह वाला निशान होता है इंटर सेक्षन पढ़ते हैं से तो इसे इंटर सेक्षन पढ़ते हैं तो इवेंट 1 और इवेंट 2 दोनों का जो इवेंट होगी उनका इंटर सेक्षन जीरो होगा यानि निल कुछ भी नहीं होगा तो से कह देंगे कि वह दोने मिचली एक्सक्लूजी इवेंट है जैसे मतलब हमने एक डाई फेकने पर डाइ में और बना पड़ना है कि even वन यूनियन एससे निशान को उनियन बोलते हैं इसको यूनियन को मोई ओर संज़ सकते हैं और इंट्रेक्शन को या समझ सकते हैं तो जब दोनों mutually exclusive होते हैं तो event 1 union event 2 इसका formula होता है probability of event 1 plus probability of event 2 अगर not mutually exclusive का question होता है तो formula बनता है event 1 union event 2 बराबर event 1 plus event 2 minus इन दोनों का intersection ठीक है इसको अच्छे समझने के लिए जो आगे question करेंगे तब समझ में आगे बढ़िया ठीक है independent event क्या होता है स्वतंतर घटना कि जैसे मालो अगर आपको स्वतंतर घटना दे दिये जाए तो क्या होती है पहरे स्वतंतर घटना यह समझते हैं यदि दो घटनाओं का घटित होना या नहीं घटित होना एक दूसरे पर निर्भर ना हो तो उन्हें सुत्रंतर घट tässä किस्थ फिर्मूला होता है कि event a the event b का इंटर सेक्शन तो वह को जाता है घुना तो जो ए और बी दुनों गुना हो जाता है प्रबेल्टि Δोनों गुना करने पर इसके बराबर आता है ऐसा तब भता है जब इंडेपेंडेंट, अगर वो dependent हो क्या हो अगर वो dependent तो उपर व աॉपर फॉर्मूला नहीं लेगा अभी dependent क्या होता है यदि एकटना का गटी तोना दूह Falls की निर्भर हो तो ऐसी घटनाओं को परतंत्र घटना या dependent इवेंट बोलते हैं जैसे तास की एक गड़ी से एक पत्ता कीचा जाता है जिसे बाहत किचते हुए यदि दूसरा पत्ता कीचा जाए तो दूसरे पत्ते का निकलना पहले पर निर्भर करेगा यानि पहले और दूसरे पत्ते का कीच जाना दोनों ये दूसरे पर डिपेंड है आप पढ़ेंगे इसके बाद कंडिशनल प्रवैलिटी क्या होती है प्रतिवंधित प्रायक्ता यदि कैसी सेंपल स्वेस में दो घटना होती है जैसे घटना ए इवेंट ए और एक इवेंट तो ए और वश्ग इस तरह होती हैं कि ए पहले ए घटना होती है और उसके बाद धोasना ओती है तो यानि पहले से घटना घट पास्तना घट चुकी जप toca जाद एक और घट ना घट रही है तो पहले वाले को A दूसरे वाले को B तो यानि नीचे इसको लिखते हैं conditional probability को परवैल्टी ओ बी अपोने तो इसका मतलब होता है एक घटित हो चुका है और भी घटित हो रहा है तो इसका जो conditional probability होती है उसका फर्मूला होता है पहले इन दोनों का इंटर सेक्शन ए और बटे में जो घटना हो चुकी है पी ए से डिवाइड कर देते हैं ठीक है इसको धारण से समझेंगे आगे जैसे मालों दो पासे को फेकने के करम में यादि ए पहले पासे पे तीन आने की घटना है और बी दोनों पासे पे आई संक्याओं का योग आने की घटना है तो बी की प्रörenटा फेक्ता फ्रेक्शा प्रसूं की पर्तिवड़िव दीग फ्रेक्यात अब यह पढ़ेंगे यहां से एक फर्मूला कि यूनियन इन ऑ यूनियन की यूनियन घृक्या its probability of A intersection C plus 3 intersection का जोड ठीक है और वही जब when mutually exclusive वाला होता है तो A P A union B का परमुला बन जाता है मतलब जब यह यही वाला question अगर mutually exclusive होता है तो उसमें जो जो union होता है ठीक है यह union नहीं होगा यह intersection होता है ठीक है तो इसमें AB का intersection BC का intersection AC का intersection उपर वाला और यह जो यह वाला था यह तीनों की तीनों 0 होते हैं जब question mutual exchange होता है तब वहां पे बस इसका formula जाता है की जोइटा चार स्हिर्च тобой YouTube कि यतना आपको ये अगला मोता है कि घटना का अनुकूल रितर और अनुपात पुर गठेटा होने की प्रैस्टा और बटे मीन उनुपाते दोनों नाहोएट इसना मेß तो परवेल्टी ओपी नीची आजाएगा ठीक है तास के गड़ी में बावन पत्य होते हैं अब हम तास यह निक आड के बारे में जानेंगे जिसको लोग जिवा समझते हैं तो इसमें बावन काड होते हैं बावन में 26 26 दो टाइप होते हैं 26 लाल और 26 काले अब जो 26 लाल होत 21 26 वां ठीक है अब तेरह तीरह की सुट होते हैं चार-फूंट तो चार में पहला पान का यानि हाट का फिर ईट का यानि diamond का इसे हम leaking भी वो थे और फिर spay Zuschained यानि हुकमका पटता और। चेड़ी का पटता होता है, तु सब 13 थेरा होते हैं टोटल, तो पर पहला होते हैं वो हो पां एट यह दोनों लाल होते हैं और होकोम माचीडी काले होते हैं सभी पहला पत्षाE इक क्व seperti ए्क होता है इस कोटे हैं फिस दुक ठीक का चोकर 5000 छक九 Edda नुवा अधेला को ब Pik को देका कहते हैं देका सब में देखोगे एक एक होता है दस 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 सब में दस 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 यानि सब में डेका डेका होता है एक डेका इसका होता है एक डेका पान का एक डेका इट का एक डेका होकुम का एक डेका चीडी का सभी का एक एक पत्ता होता है ठीक है ऐसी फिर इकका भी देखोगे तो एक दो तीन चार सब के एक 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 का दुखका भी सब में एक एक होते हैं सभी शूट में चार इक का सभी शूट के होते हैं तो टोटल चार इक का ऐसी चार बार्सा होते हैं लेकिन चारों बार्सा की पेचा न अलग है एक होता है पान का एक इट का एक होगों का चेड़ी का ठीक है टोटल हो गए 13 13 13 यानि तेरा चोग बावन पत्य ठीक है तो यह सब आप पहले भी जानते होंगे इतनी बड़ी बात नहीं है कि तस्वीर वाले में आपको धन देना है कि बारह थे पत्य उते हैं जिसमें छे जिसमें छे चलाल होते हैं बारद बार्साथ हुआ होकुम की का बाथ सब्सक्राइब कोरियों मिलते हैं अब इतना को याद रखना अब हम कुछ को सन देखेंगे लिखा है कि एक सिक्के को उच्छालने में टेल में टेल तो टेल आने की प्राइकता क्या है तो एक सिक्के उच्छालने पर दो परिणाम होते हैं यह तो एक हैड आएगा अधार पर चिपीपी इंड़ स्पीजाने हैड या टेल आएगा और इवेंट हो जाएगा टेल अना तो प्रवैलीटी का फ्रमुला बन जाएगा कि अनुकूल परिणाम और बटे में कुल परिणाम थिक है तो अनुकूल परिणाम हैड टेल एक बार आ रहा है और ओंड जो ग संभाविता मतलब प्रहिक्ता मालूम कीजिए कि 4 उपर आहे तो चयार सबतनी प्रछके आएक ही बार हा रहा है तो प्रभल्ट we उपन धाय जाया भी नहींकों गें कि उपरहेता टोटनह फ्रहुंत जाते हैं दोट्ноपय आए अंको का योग साथ होने की परहिता है क्या होगी ठीक है तो दो पासे एक साथ भेके जाते हैं तो टोटल सेंप्ल स्पेस कित्ते बनेंगे तो एक एक दो एक तीन एक चार ठीक है एक पांच एक छे फिर ऐसी पहले वाले पर दो आएगा तो बागी पर ऐसे पूरे छे तक हें तो टोटल है ऐसे आपके 36 आपके 36 चाहां साथ आएक तो यहाँ आएगा 6 construction फिर यहाँ आएगा दोगोनाक्व में 28 अपर journal 945 और भेका नौनंद चरीनी साथ फिर यहाएगा पांच दो साथ अच्छे और एक साथ ठीक है तो एक दो तीन चार पांच छे बनेंगे ठीक है तो आपका अंसर जाएगा छे बटा 36 कटके एक बटा छे ठीक है तो मिलते हैं अगली वीडियो में